हम यहाँ पे देखते हैं ग्रुप पॉलिसीज़ को कैसे इम्प्लीमेंट करना है, उसके अंदर OU और यूज़र कैसे क्रिएट करने हैं और जो हमारा कंप्यूटर है उसको कैसे मूव करना है एक पर्टिकुलर OU के अंदर। तो ये हमने पहले डिस्कस किया है कि पिछली वीडियो में कि क्या हम कितने ओ यूज़ क्रिएट करना चाहते हैं। हम तीन OU क्रिएट करना चाहते हैं, C S, electronics and accounts, और जेड वन और जेड टू को पर्टिकुलर हम जो हैं OU के अंदर डाल देंगे। तो हमने सबसे पहले क्या करना है कि Active Directory users and computer पे चले जाना है। वहाँ पे हमारा जो डोमेन है एग्जाम्पल डॉट कॉम है, वहाँ पे आपने राइट क्लिक करके ए, आपके पास एक न्यू वाली ऑप्शन आ जाएगी। न्यू ऑप्शन पे जाके आप यूज़र भी क्रिएट कर सकते हो, ऑर्गेनाइजेशन यूनिट। ध्यान रखना ऑर्गेनाइजेशन यूनिट आपके जो जैसे डिपार्टमेंट होते हैं वैसे ही काम करते हैं। तो हम एक ऑर्गेनाइजेशन यूनिट को क्रिएट करना चाहते हैं और जो ऑर्गेनाइजेशन यूनिट है हम वो पहले वाला जो ऑर्गेनाइजेशन उसको क्या करते हैं सी एस क्रिएट करेंगे। और यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट क्या होगा कि protect container for accident deletion, हम इसको अनचेक कर देंगे क्योंकि कई बार अगर हमने OU डिलीट करना है तो फिर टाइम लगता है, तो आपकी एक्सीडेंटल डिलीट ना हो जाए कहीं गलती से आपसे, तो उसके लिए ये प्रोटेक्शन लगा सकते हो। पर हम ऐसी कोई प्रोटेक्शन नहीं चाहते हैं तो हम इसको अनचेक कर देंगे। तो ये हमारा जो सी एस वाला हो गया। फिर हमने क्या करना है, इलेक्ट्रॉनिक्स वाला OU सेम हम कर देंगे। यहाँ पे जो प्रोटेक्शन होगी उसको अनचेक कर देंगे, ओके कर देंगे। फिर अब हम क्या करेंगे और कि हम यूज़र क्रिएट करेंगे। यूज़र क्रिएट पहले हम सी एस पे क्लिक करेंगे। सी एस पे क्लिक करने के बाद अगर हम जब यूज़र क्रिएट करेंगे तो वो बाय डिफ़ॉल्ट सी एस के अंदर क्रिएट हो जाएगा। पर आप ज़रूरी नहीं है ये, आप यूज़र्स में जाके भी यूज़र क्रिएट कर सकते हो, बाद में उसको अलग अलग ओ यूज़ में कर सकते हो। पर रियल लाइफ में भी क्या होता है, हमें पता है कि ये पर्सन ये नन्नू अकाउंट्स डिपार्टमेंट में काम करता है, आनिया रिसर्च डिपार्टमेंट में काम करती है, तो उस हिसाब से आप क्या कर सकते हो, जो यूज़र्स है उसको OU के हिसाब से आप क्रिएट कर दोगे, जहाँ वहाँ पे मूव कर दोगे। तो यहाँ पे हम न्यू यूज़र, तो हमने जेड वन यूज़र बना दिया, उसको एक पासवर्ड रख देंगे, वही कम्प्लेक्स सा पासवर्ड ए एस डी एफ वगैरह जिसमें सारे टाइप के करेक्टर हैं। तो नेक्स्ट कर देंगे। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट आपका किसके अंदर क्रिएट हो जाएगा, example dot com C S के अंदर जो हमारा एक यूज़र क्रिएट हो जाएगा जेड वन। तो हम वहाँ पे जाके चेक कर लेंगे कि हमारा C one user Z one user create हो गया कि नहीं हो गया। फिर हम दूसरा यूज़र हम जो इलेक्ट्रॉनिक्स पे क्लिक कर देंगे, इलेक्ट्रॉनिक पे जाके फिर यूज़र पे क्लिक करेंगे, जेड टू यूज़र, उसको फिर कोई ना कोई पासवर्ड दे देंगे और फिनिश कर देंगे। तो यहाँ पे आप देखोगे कि इलेक्ट्रो एग्जाम्पल डॉट कॉम इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर आपका एक यूज़र और क्रिएट हो गया। एक और हम क्रिएट करना चाहते हैं अकाउंट्स वाला, तो हम वैसे ही कर देंगे, अकाउंट्स वाला एक OU क्रिएट कर देंगे, जो प्रोटेक्शन है उसको हटा देंगे, तो ओके कर देंगे।
और हमारे पास जो कंप्यूटर्स के अंदर कंप्यूटर हम लेके चलते हैं कि ये जो सी टेन कंप्यूटर है वो हमारे पास क्या है, अकाउंट्स डिपार्टमेंट को बिलोंग करता है। तो हम इसको क्या करेंगे, इसको कंप्यूटर्स पे जाके क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, मूव वाली ऑप्शन आएगी। मूव वाली जब ऑप्शन आएगी तो आपने कहाँ पे मूव कर देना है, सिलेक्ट कर लेना है अकाउंट्स, ओके कर देना है। तो आप देखोगे तो अब हमारे पास क्या है कि सी एस में जेड वन यूज़र है, इलेक्ट्रॉनिक्स में हमारे पास जो है जेड टू यूज़र है, और हमारा अकाउंट्स डिपार्टमेंट में हमने क्या कर दिया कमेंट। तो इस तरह जैसे रियल हमारी जो है ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी है या यूनिवर्सिटी है या कॉलेज है, आपको पता होता है कि ये अकाउंट्स वो डिपार्टमेंट को कंप्यूटर बिलोंग करते हैं, ये पर्सन अकाउंट्स वाले हैं, ये फाइनेंस वाले हैं, ये कंप्यूटर फाइनेंस को बिलोंग करते हैं। तो पूरा इसी तरह का सेम आपका जो स्ट्रक्चर है आप यहाँ पे बना सकते हो। तो उससे क्या है कि रिसोर्सेज को संभालने में या मैनेज करने में बहुत आसानी होती है। तो हम यहाँ पे अब जाके देखेंगे कि उसके बाद ये क्या करना है। पहले इसकी डेमो देखते हैं कि कैसे ये क्रिएट करनी है, फिर देखेंगे क्या कि हमने Group Policy कैसे क्रिएट करनी है, उसको अटैच कैसे करना है, कौन-कौन सी हम सेटिंग्स वगैरह करना चाहते हैं, वो सारा कुछ हम देखेंगे।